वहाँ पर हम लोग नेक्ट देखने वाले हैं बहु खंडन, जैसे आपका दुई खंडन यानि कि दुई विभाजन का इसको कंपेर से याद करना है, इसके पड़े आपने का देखा थे, ग्लास फोर्ट में, दुई खंडन, दुई खंडन मतलब दो कोस्त का होता, अब बहु प्रति पूल परिस्तितियों में होता है, किस परिस्तिति में होता है, प्रति पूल परिस्तितियों में होता है, क्लिए रगए, आपने देखा थे विभाजन किसमें अमीबा पैरामिसयम में पाया जाता है, अमीबा पैरामिसयम इसमें पाया जाता है, लेकिन अंतर यही है, कि यह जब जानन का श्णा है तो यह कैसा होता है प्रेत्चूल परिश्ट इनकर और देखो कि लैंगिर जणनन का प्रकार था यह आलेंगिर जणनन का प्रकार है आलेंगीक जनन का प्रकार है बोलू इतना प्लियाग है वहां दोई वी भाजन में क्या होता था जीओ अन्धुकूल परिस्ति दिल आने पर हना दो भाग में दिढ़क्त होकर प्रतेश भाग से नई संत्रकोश्काओं का निर्मार करते हैं प्रत यहां पर क्या है यहां पर इ जनन में यहां कि बाउखंडन में मल्टिपल भीजन में क्या होता जो जनक होता है जो जनक होता है जो नाम क्या है जनन का बाउखंडन तो इसले जो जनक होता है छोटे छोटे खंडों में बढ़ित होकर अलेक बहुत सारी तो जनक जो होता है छोटे छोटे भागों में भीव संता और अनेक संतत को समय लाइग करता है अनेक संतत को समय अरए भी आपने बार कि नहीं समझेム हमीवा में होता है बौकरंटण किसे होता है देब खाल में होता है इन कि अजयन पलता फरा समसुत्रि बप्खांचन द्वार्भ हां और्थ सुर्थR बप्खां द्वार्थ सम्सूत्री विधाजन यानि की माइटोसिस द्वारा सम्सूत्री विधाजन यानि की माइटोसिस के द्वारा भुता सम्सूत्री विधाजन यानि की माइटोसिस